चार्ज q equal to t square minus 2t जब चार्ज टाइम पर dependent है how much heat is produced in resistor 2 ohm from time 0 till current become 0 वो पूछ रहे हैं कि वो heat बताईए from time 0 to वो वाला time जब current की value finally क्या हो जा रही है 0 तो हमें वो time पता करना पड़ेगा तो पहले current देखें क्या है current होता है dq by dt इसको differentiate करेंगी यह current आ गया अब इसकी value 0 कब है पहले यह देखें इसकी value 0 है at time 1 second तो हमें अब heat निकालना है from time 0 to 1 second तो पावर होगा i square r squaring करा इसका r is 2 so power is 8 t square minus 16 t plus 8 अब यह power जो है यह time dependent है तो इसको integration से ही हमारी heat निकलेगी और जो time की limits है वो 0 से 1 second आप हैर इस दीन फूरीग ज्ट फवक्र दूरीग है कि रहता उन्त प्रेंगी निक डेंगे तो ही और जो हैं अबगे की तो आप टो गदेंगे मेंगे एड़ आद निको प्रसमारीग जदाएब खिगगे न्याद़ोरीगे में आप हैंगी तो 1 का क्यूब 1 होगा जिरो में तो टर्म जिरो हो जाएगा 8 by 3 minus 8 plus 8 so the heat is 8 by 3 joules